तो आपके गैलेक्सी डिवाइसेस में अगर कुछ वाईफाई रिलेटेड इशू होंगे तो यहाँ पे जो है मैं आपको कुछ सेटिंग दिखाने वाला हूँ जिससे जो आपके वाईफाई रिलेटेड इशू सॉल्व हो सकते हैं। जैसे कि मैंने अपने गैलेक्सी डिवाइस में नोटिस किया था, स्पेशली मेरे ये M35 में जो मैंने अभी अभी लिया था। तो यहाँ पे पहले तो जैसे यहाँ पे हम सर्च में जाते हैं तो सर्च में जाते जो नियर बाय नेटवर्क है वो ऐसे पूरे दिखाई नहीं देते थे, बस जो स्ट्रॉन्ग नेटवर्क होते थे स्पेशली मेरे घर वाले जैसे वो दो ही दिखाई देते थे, जबकि मेरे दूसरे ये S21 FE और वन प्लस नॉर्ड में जो है सारे नियर बाय ये जो है वाईफाई कनेक्शन जो है दिखाई देते थे। तो ये देखने मुझे नहीं मिलते। तो अगर आपको ये सारे देखने होंगे और आपके फ़ोन में नहीं दिख रहे होंगे स्पेशली सैमसंग फ़ोन में, तो यहाँ पे आपको तीन बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है, एडवांस सेटिंग में जाना है और यहाँ पे एडवांस नहीं, आपको इंटेलिजेंट वाईफाई में जाना है और यहाँ पे आपको इंटेलिजेंट वाईफाई लिखा हुआ देखने मिलता है। इसके ऊपर आपको प्रेस करना है, जैसे आप डेवलपर ऑप्शन एनेबल करने के लिए करते तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी टर्न ऑन है ये कनेक्टिविटी लैब्स, इस पर क्लिक करना है आपको। और यहाँ पे आप जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा कस्टमाइज वाईफाई लिस्ट सेटिंग्स, इसके ऊपर क्लिक करना है और ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है सेंटर में। तो सेंटर में जैसे ही होगा तो ये आपको लेस देखने मिलेगा, जिससे कि आपको जो स्ट्रॉन्ग सिग्नल नेटवर्क से वाईफाई के वही देखने मिलेंगे, जो मेरे केस में हो रहा था। तो मुझे लग रहा था कि फ़ोन के वाईफाई में कुछ इशू है या फिर फ़ोन का रिसेप्शन अच्छा नहीं है, नेटवर्क रिसेप्शन वगैरह। तो मैंने इसे जब यहाँ पे शो मोर पे यहाँ पे इसे टॉगल यहाँ पे सेट किया तो मुझे मैक्सिमम जो है नियर बाय नेटवर्क जो है देखने मिलने लगे, जो मेरे दूसरे फ़ोन्स में देखने मिलते थे, जैसे वन प्लस नॉर्ड में वगैरह भी। तो मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। सेकंड प्रॉब्लम मेरी ये थी कि जो है मेरा ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला जो नेटवर्क है ठीक से जल्दी से मेरे फ़ोन को कनेक्ट नहीं हो रहा था। तो अगेन जो है आपको इंटेलिजेंट वाईफाई में जाके जो नेटवर्क आप आपके फ़ोन में कनेक्ट कर रहे हो उसे आप डायग्नोसिस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन देखने मिलेगा वाईफाई का और यहाँ पे आप देख सकते हो वाईफाई नेटवर्क डायग्नोसिस। तो यहाँ पे आप जाओगे तो अब ये कनेक्टेड है तो इसलिए डायग्नोसिस के वगैरह यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिखेंगे, लेकिन जैसे ये कनेक्ट नहीं हो रहा होगा तो आप यहाँ पे जो है डायग्नोसिस का यहाँ पे बटन क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्ट रिजल्ट दिखाएगा क्योंकि इसे जो है मैंने डायग्नोसिस किया है। और अब ये जो है मेरे फ़ोन को जैसे मैं वाईफाई टर्न ऑन करता हूँ इमीडिएटली कनेक्ट हो जाता है, भले ही फिर मैं बाजू वाले रूम में रहूँ या इस वाईफाई के नज़दीक रहूँ, क्योंकि जो फाइव गीगाहर्ट्ज़ है ये नियर बाय जो है ज़्यादा रेंज प्रोवाइड करता है, बट अगर आप इससे थोड़ा दूर होगे तो फाइव गीगाहर्ट्ज़ की जो स्ट्रेंथ होती है, नेटवर्क स्ट्रेंथ वीक होती है, देयरफॉर फ़ोन जो है इमीडिएटली इसे कनेक्ट नहीं करता है। बट जैसे डायग्नोसिस करोगे तो फ़ोन जो है प्रायोरिटी बेसिस पे जो है हमेशा आपका फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला जो है वाईफाई पे कनेक्ट होगा। अगर आपके फ़ोन में इमीडिएटली कनेक्ट नहीं हो रहा तो एक बार डायग्नोसिस ये आप जो है वाईफाई नेटवर्क डायग्नोसिस में जाके कर सकते हो, स्पेशली सैमसंग फोन्स में। और बाकी भी सेटिंग्स, अगर बाकी भी कोई इशू हो तो यहाँ पे आप सेटिंग चेक करके वैसे आपके फ़ोन में जो है चेंजेस कर सकते हो। तो ये तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे लगा क्योंकि मुझे लगता है कि मैक्सिमम जो है सैमसंग फ़ोन्स में ये यूज़र्स ने एनेबल नहीं किया होगा, तो मैं आपको ये यूज़र को जो एनेबल करने को रिक्वेस्ट करूँगा क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि वाईफाई स्ट्रेंथ वगैरह वीक है, तो वैसे नहीं है। बहुत सारे इसमें जो नेटवर्क्स मुझे देखने मिले जैसे ही मैंने इस टॉगल को शो मोर पे क्लिक कर दिया, तो इसमें कोई वाईफाई रिलेटेड रिसेप्शन रिलेटेड कोई इश्यूज़ वगैरह नहीं है। इवन जो हमारा मेरा फाइव गीगाहर्ट्ज़ का जो मैं मोबाइल डेटा यूज़ करता हूँ उसमें भी जो है कोई मुझे सेलुलर रिसेप्शन वगैरह या फिर नेटवर्क स्ट्रेंथ वीकनेस वगैरह देखने नहीं मिली। तो इस तरह से आप आपके गैलेक्सी फ़ोन्स में जो है वाईफाई रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होंगे तो ये सेटिंग एनेबल करके उसे सॉल्व कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, आपके क्वेश्चन कॉमेंट कीजिए, चैनल को रेड बटन में सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।